वेल्कब तो रोबश्ट निश्ट में आपका सवागत है और आज आज आपको बता रहे हैं कि रिखुम मचली कैसे सवादिश धेंग से पकाएं तो चलिए पहले इस मचलियों को साफ सुतरा कीजिए बहुत अच्छे से साफ करने के बाद इसे साफ सुतरा कीजिए ताकि कुछ बचा हुआ नहीं रहे हैं अच्छे से सफाई कर लीजिए और अगर आप नहीं आया हैं तो हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपनी परति के लिए जरूर कमेंट बॉक्स में ख़ता है चोटा अपने आद्मी के हिजाब से आपके यहां जितनी जलतरणि में असे ghost लिए कर ले अब आफ़ अपना ग्रैस्व चला चला ले और कराय को तयार कर ले हलकास में पहले स्टार्ट करें मचली के लिए स्वादिष मचली के लिए धनिया पता भी काटकर मचली में मिलाना सुरू कर दिया है इस्टेप को देखते रही है सवादिस मचली पक के तयार हो जाएगा और पकने के बाद हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करना मत भूलिएगा रहू मचली है और धनिया का पता अब मिलाया जा रहा है इदर कड़ाई भी तयार हो रहा है इसके बाद फिर टर्माटर डालेंगे आप 25 ग्राम धनिया पता लेंगे और 100 ग्राम टर्माटर लीजिए टेक केजी मचली में 20 ग्राम हरी मिर्चाई को काट कर लगाएं ढाद कुछ और सकता है के लाके नियुएँ अर्यसills को तो फिर कर सकता है बचाई का ते बिदियंगे क्यूंके हमारे यहां का जुब मुर्चाई क teammate को अब सानिया है इसमें आप 10 ग्राम मjutर्चाई काफी है मचली अगर ताजा हो तो कम फ्राय करें और मचली अगर ताजा नहीं हो वरफ से लाया हुआ हो तो कडाय को ज्यादा तेज गरम करें तेज आज से और सरसो तेल डालने के बाद फिर इसे कड़क फ्राय करें लेकिन बहुत ज्यादा ही कड़क नहीं अन्य था सवाथ घड़ जाएगा अब जबुरत के साब से आप नमक डालने अब आप जीरा और सरसो तस ग्राम लीजिए और उसको पीषिए आप इसने के बाद इसे भी मशली में मिक्स कीजिए और सो हलके हलके मिक्स करते रहे इससे मिक्स करने साब को दो फाइदे होंगे और फिर आप प्याज का देख रहे हैं लहसुन का मिक्सर और प्याज है इसे भी आप 20-20 ग्राम लेकर मिक्स कर देख और मचली में मिक्स करने के बाद कम से कम 20 मिनट के लिए इसे फिक्स करके रखें और वेट अब तोड़ासा मिक्स पाडर भी डाले और इसके बाद पिर ज़ुरत के हिसाब से फोड़ी हल्दी डालते हैं तो मचली को सबाद बढ़ जाएगा तो बजार के हल्दी में यहीटा भी मिक्स होता जेनरली इस बात को ध्यार में रखे हैं अब अच्छी तरीके से मसाले को मिक्स करके 20 मिनट तक वेट करें, हलका पानी का भी इस्तवाल करें, अब आपका कडाल भी तैयार हो चुका है, इसमें तेल डाल दें, कम से कम 100 ग्राम तेल डालें, तेल डालें कंजूशी ना करें, वरना सवार यहीं पर सारा नास होचने का तेल को भी देखिए कि कड़क हो रहा है या नहीं, और फिर इसमें थोड़ा सा सरसो, करीब-करीब 10 ग्राम सरसो डाल दें, कड़क की आवाज आ रही है, तेल तैयार हो चुका है, रेडियो हो चुका है, प्राइ के लिए, आप सु तरह कल्चूर का ब्यवस्ता करें, और फिर मचली को उठाए, चुके 20 मिनट से मचली आपका पड़ा है, मसाले में, सवाद इसमें खिल चुका होगा, सवाद मचली में आ चुका होगा, रात का समय है, मैं कड़ाय का त्यल दिखानी पा रहा हूँ, आप बस आपका आवाज आ रही है, अब मचली को आप करीब करीब 10-15 मिनट तक फड़ाय करें, हलका आज का उपयोग करें, बीच-बीच में ब्रेक करके, एक बार मचली को ज़रूर फड़ाय करें, मतलब घुमा फिरा दे, और नीचे पड़ा मचली पक जाएगा, और उपर वाला मचली कच्चा रह जाएगा, इसलिए इसे, दो-चार बार कल्चुल से उठा-पटक करा है, मचली में देखें, हलका पीला पन आ रहा है या नहीं, जब पीला पन आ जाये, तो समझ लीजिए के बापका मचली तयार है, तयार हो रहा है, स्वरी, अब आप शोलनी का इस्तमाल करें शोलनी का इस्तमाल ना करें वरना मचलिया तूट सकती है मचली बिल्कुल सवादिस्ट हो चुका 20 मिनट हो चुका है मचली बिल्कुल अब बनके तयार है अब इसमें उपर से पानी ना दे और परोशना शुरू करें फ्लेट में खाने के लिए बिल्कुल ही तयार हो चुका है